नमस्कार, आप देख रहे हैं the right news और मैं हूं RohitBhat। एक विषय के बारे में हम बात करना चाहते हैं आज। जैसा कि आप सबको पता है कि बहुत समय से एक डिमांड हो रही थी, क्योंकि इस महीने का जो रिलीफ है वो रिलीफ होल्डर्स तक नहीं पहुंचा था और कल से वो रिलीफ आना स्टार्ट हो गया है। फिर से कुछ टेक्निकल इश्यू था, लेकिन हम सबसे पहले हमारी कम्युनिटी का धन्यवाद करना चाहते हैं कि जो TRN पे इतना विश्वास करते हैं, ट्रस्ट करते हैं TRN पे, कि वो TRN को लगातार कॉल्स, हमें कॉल्स आई, कम्युनिटी से कॉल्स आई रिगार्डिंग कि उनके रिलीफ का क्या हुआ है, और हमने भी पूरी कोशिश की आ, हम ये बात सर, सरकार तक पहुंचाएं कि रिलीफ क्यों नहीं इनके अकाउंट में आ रहा है। तो क्योंकि बहुत सारे ऐसे समाज में लोग हैं जो इसी पे डिपेंडेंट है, जिनको रिलीफ से ही वो घर चल पाता है। तो उसी सिलसिले में आज हम बात करेंगे एम के योगी जी से, जो कि Socio Political activist है और इन्होंने भी इस विषय में बहुत काम किया। आइए इन्हीं से जानते हैं। सबसे पहले योगी जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद the right news से जुड़ने के लिए।
Thank you Rohit जी, आपने मुझे टाइम दिया और मैं आपका आभार प्रकट करता हूं कि
जी
क्या आपने मुझे इस विषय के बारे में चुना अपने TRN के ऊपर, ताकि लोगों को एक क्लियर कट एक मैसेज चली जाए कि इसकी वजूहात क्या थी, इसके कारण जो थे वो क्या थे।
बिल्कुल योगी जी, हमारे समाज में जो लोग थे इतने पैनिक हो गए थे, क्योंकि आप भी जानते हैं, आप ऑन ग्राउंड वर्कर हैं, आप जाते हैं जगती में, हर जगह जाते हैं, आपको पता है कि कुछ ऐसी फैमिलीज हैं जिनका सिर्फ अर्निंग सोर्स रिलीफ है और वो जॉब भी नहीं कर पाते क्योंकि उनकी हेल्थ इश्यूज इतने ज्यादा हैं और वो इसी पे डिपेंडेंट है। तो उनकी हालत देख के हमें भी बहुत फील हो रहा था कि उनके पास रिलीफ नहीं आ रहा था, पैसा नहीं पहुंच रहा था। तो आप इस विषय में क्या बोलेंगे कि क्या वजूहात थे कि अभी तक रिलीफ नहीं पहुंचा?
एक्चुअल मैं रोहित जी आपकी नोटिस में ये चीज़ ज़रूर लाऊंगा कि बेसिकली जो ट्रेजरी थी, क्योंकि ट्रेजरी में पैसा जो था वो नहीं था, वो बिल्कुल खाली थी। और जब हमारे माननीय और आदरणीय जो हमारे नए रिलीफ कमिश्नर साहब जो है डॉक्टर अरविंद कारवानी साहब जो है, क्योंकि जब हमने उनकी नोटिस में ये सारी चीज़ें लाया और जो हमें ये फीडबैक डिफरेंट कैंप और नॉन कैंप के जितने भी रिलीफ होल्डर जो रिलीफ पर ही जो डिपेंड है, उनसे जब मुझे भी काफ़ी सारे फ़ोन कॉलें आए और पर्सनली वो मुझे मिले भी, तो मैंने जब कमिश्नर साहब से ये पूछा, क्योंकि बदकिस्मती ये थी कि जो इससे पहले जो हमारे कमिश्नर साहब थे के के सदा साहब थे, तो वो जिस डेट को चले गए, मुझे लगता है कि वो शायद पहली या उनतीस तारीख थी या तीस तारीख थी, तो उसके साथ ही जब इन्होंने नए कमिश्नर साहब ने जो डोरबाग और जब उन्होंने ये यहाँ इस कुर्सी को संभाला, तो जब हमने मुबारकबाद दी, पूरा डेलीगेशन तमाम कैंप और नॉन कैंप के लोग जो वहाँ गए, तो उसके बाद दूसरे दिन से ही ये ए, लोगों में एक काफ़ी गुस्सा और काफ़ी रोष था कि हमारा जो रिलीफ, क्योंकि इसमें बाईस हजार कुछ कुछ इससे ज़्यादा फैमिलियां जो है जो डिपेंड इसी के ऊपर है। लेकिन बदकिस्मती जब हमने दोबारा मैं दूसरे दिन जब इनके पास गया और इन्होंने मेरे को दो टुक में कहा कि ऐसे ऐसे योगी जी बात है, तो लेकिन मैंने ठान लिया कि मैंने कहा नहीं, क्योंकि जैसे आपने खुद भी कहा रोहित जी के, क्योंकि एक जो रिलीफ होल्डर है कि वो दवाई कहाँ से लाएगा, बच्चे की ट्यूशन कहाँ देगा और बच्चे की स्कूल की फीस कहाँ से देगा, और जो जो घर के जो रोजमर्रा की जो हमारे दूध, चावल, आटा, चीनी वगैरह, गैस, वो कहाँ से ले आएगा, क्योंकि जिनके घर में कोई सोर्सेज ही नहीं है। तो मैंने इमीडिएट जो है मैं आभार प्रकट करूंगा।
जी।
हालांकि इससे पहले हमारा एक डेलीगेशन जो था वो हमारे जो आदरणीय माननीय हमारे एलजी साहब के जो ए, क्या कहते हैं एडवाइजर साहब थे, उनके साथ भी हमारी एक मीटिंग हुई बड़ी, आ, क्योंकि लोगों के मुद्दे के लिए अपनी डिस्प्लेस कश्मीरी कम्युनिटी की बात वहां की। और इमीडिएट मैं आभार प्रकट करूंगा जो हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब हैं, हमारे अतुल डलू साहब, और अतुल डलू साहब के पास जब हमारा डेलीगेशन गया, जब हमने उनकी नोटिस में भी ये चीज लाई, तो उन्होंने कहा अभी तक योगी जी नहीं आया। मैंने कहा नहीं सर अभी तक तो नहीं आया। तो उन्होंने कहा कि मुझे आप सिर्फ आज तो आप थोड़ा सा शाम के पाँच छह बज गए और कल सुबह जो है हम ए, मेरी कोशिश ये रहेगी कि मैं ए, कल ही रिलीफ होल्डर के जितने भी ये हमारे ए, जो डिपेंड लोग जो है इनको हम राशन दे देंगे, ये रिलीफ दे देंगे। लेकिन एक बात मैंने उनकी नोटिस में ये चीज भी लाया जो कि लोगों ने शायद इस बात को इस, इस चीज का पता नहीं है, हमारे पीएम पैकेज के बच्चों के तीन तीन महीने की सैलरियां भी नहीं उनको अभी तक भी नहीं मिली थी। और ये हमारी खुशकिस्मती है कि पीएम पैकेज के बच्चों की सैलरियां भी अभी रिलीज हो गई और रिलीफ भी आना शुरू हो गया।
जी।
और उसके बाद जो है मैं आपकी नोटिस में ये जरूर चीज लाऊंगा कि डुल्लू साहब ने इमीडिएट एक एक्शन किया।
जी, जी।
और साथ साथ मैं अनिल कौल साहब को भी धन्यवाद करूंगा कि मैं उनके उनके पास भी गया, मैं उनके साथ भी कोई एक आधा घंटा उनके साथ भी जो हमारे रिलीफ को देखते हैं, हमारे कमिश्नर सेक्रेटरी हैं, तो उनके साथ भी हम मिले, उनके साथ भी भेंट की, उनकी नोटिस में भी सारी चीजें लाई और बहुत सारे मुद्दों पर हमने बहुत ज्यादा बातें की। और खुसूसन चीफ सेक्रेटरी साहब की नोटिस में जो हमने कहा कि जो जो हमने मेमोरेंडम दिया जिसमें ग्यारह चीजें इमीडिएट, और मुझे लगता है कि वो आठ दस दिन और पंद्रह दिन महीने के अंदर अंदर एक्शन चाहिए, अब काम चाहिए हमें। और मैंने उनकी नोटिस में ये भी लाया, क्योंकि जो एलजी साहब तक है वो तो एलजी साहब ही देखेंगे, जो हमारे एडवाइजर साहब है वो एडवाइजर साहब, क्योंकि मैंने सोचा कि मैं गवर्नर साहब तक नहीं मिलूं, क्योंकि हमारी कम्युनिटी के लोग भी अपनी जगह अच्छा काम करती है, वो भी एलजी साहब से काफी हमारे डेलीगेशन वहां मिले, उन्होंने भी बात जरूर रखी होगी।
जी।
लेकिन मैंने सोचा एक रास्ता जरूर मैंने निकाला। मैंने कहा नहीं, जो हमारे एडवाइजर साहब है गवर्नर साहब के, भटनागर साहब की नोटिस में मैं थोड़ा सा ब्रीफ और उनको डिटेल में सारी चीजें उनकी, उनको, उनकी, उनकी वहां उसके टेबल तक ये सारी चीजें पहुंचाऊं, ताकि वो गवर्नर साहब तक ये सारी चीजें पहुंचाएं। और दूसरा रास्ता मैंने निकाला कि आज की डेट में हमारे जो चीफ सेक्रेटरी साहब है अटल डुल्लू साहब जो है वो जम्मू कश्मीर यूटी को देखते हैं।
जी।
और मैं साथ में ये भी कहूंगा कि अगर अभी तक कहीं को नहीं आया है, कोई पैनिक लेने की जरूरत होने नहीं, नहीं होना चाहिए। और मुझे लगता है कि आज और कल सबको ये रिलीफ उनके अकाउंटों में पहुंच जाएगा। और साथ ही मेरी एक प्रार्थना जो है हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब से भी ये बात रही और उनकी नोटिस में हमने ये भी लाया कि हमारा एक बहुत बड़ा भव्य त्यौहार जो है, एक शिवरात्रि जो है, ये कश्मीरी पंडितों का एक बहुत बड़ा त्यौहार है, मनाया जाता है सारे दुनिया, पूरे इंडिया नहीं वर्ल्ड में भी सबको लोगों, लोगों को पता है कि हमें एडवांस जो, जो एडवांस हमें दो महीने का रिलीफ मिलता था, तो उसके ऊपर भी इमीडिएट कोई ना कोई कार्रवाई होनी चाहिए। और मुझे लगता है कि जिस हिसाब से हमारे सेक्रेटरी साहब, चीफ सेक्रेटरी साहब ने हमें आश्वासन दिया, और मुझे लगता है कि शिवरात्रि का भी एक बहुत बड़ा तोहफा जो है वो जल्दी रिलीफ, जो रिलीफ पर जो लोग डिपेंड है उनको मिलेगा।
होल्डर्स।
मैं आ, उनका भी धन्यवाद करता हूं और TRN रोहित जी आपका भी आ, आ, दिल से आभार प्रकट करता हूं, शुक्रिया करता हूं और धन्यवाद करता हूं।
जी।
नमस्कार।
योगी जी, एक एक आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहूंगा कि अभी जो सिचुएशन है, आप ऑन ग्राउंड जाते हैं जगती में वहां देखते हैं या पुरखू में कहीं पे भी ऑन ग्राउंड जो सिचुएशन है हमारे समाज की, तो क्या लगता है आपको कि कितना जरूरत है उन्हें और आगे बढ़ाने के लिए क्या कदम उठाने चाहिए?
देखो, मैं आपकी नोटिस में ये चीज लाऊंगा कि हमारे आदरणीय माननीय जो हमारे मोदी साहब और आज की डेट में जो हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह साहब की नोटिस में हमारी कुछ मुद्दे, कुछ चीजें ऐसी है कि जो 10 साल से कश्मीरी विस्थापित वेट कर रहा था, इंतजार कर रहा था, उन्होंने अपना टर्न में टेन ओवर में आज अच्छे, बहुत अच्छे काम किए, बहुत बड़े डिसीजन और बड़े फैसले लिए, लेकिन कश्मीरी विस्थापित के लिए जो मायूसी और जो थोड़ा सा जो उनकी उम्मीदें और उनकी नजरें जो है, और मैं यही चाहूंगा कि आने वाले 20 तारीख को जब पीएम साहब जब जम्मू कश्मीर का जो दौरा उनका है, हमें ये उम्मीद है, हमारी नजरें जो है डिस्प्लेस कश्मीरी माइग्रेंट चाहे कश्मीर में रहता हो या दिल्ली में या बंगलोर में या बम्बई में रहता हो या कश्मीर में ही रहता हो, और हमारे जो पीएम पैकेज के बच्चे और उनकी जो कई सारी जो समस्याएं हैं, और मुझे लगता है कि हमारे लिए भी कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में कुछ अच्छी घोषणा वो करें, तो हम मेरी तरफ से उनका यही एक प्रार्थना रहेगी कि ताकि जो डिस्प्लेस कश्मीरी पंडित की नजरें जो थी और उम्मीदें जो थी इस सरकार से, जो एनडीए सरकार थी और जम्मू कश्मीर की यूटीए की जो सरकार आज यहाँ हमारे आदरणीय माननीय जो हमारे मनोज सिन्हा साहब ने भी एक बहुत बड़े अच्छा रोल किया, और मैं उनको एक अपने जो कि मैं मेरा मानना है कि वो एक लौह पुरुष है, क्योंकि जिस तरीके से डेवलपमेंट का जाल जिस तरीके से उन्होंने यहाँ जो छाप छोड़ी है, तो मैं यही एक बार फिर दोबारा अपने प्राइम मिनिस्टर साहब, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया और होम मिनिस्टर अमित शाह जी को और मनोज सिन्हा साहब जी को और यही एक अपनी तरफ से, अपनी समुदाय, अपनी कम्युनिटी की तरफ से यही प्रार्थना करता हूं कि आने वाले टाइम में कश्मीरी विस्थापित जो है वो इंतजार कर रहा है कि 20 तारीख को कहीं ना कहीं कोई ना कोई कश्मीरी विस्थापित को कश्मीर वापस जाना है।
जी।
ये कश्मीर हमारा है, कश्मीर किसी की बाप दादे की प्रॉपर्टी ना है, और कश्मीरी पंडित आप कश्मीर वापस जाना चाहता है और उसके लिए कहीं किस्म का ऐसा रोड मैप बनाया जाए, और कश्मीरी समुदाय जो कश्मीर वापस जाना चाहता है उन लोगों के साथ उन उन क्योंकि हमने हमारी बड़ी एक पुरानी डिमांड थी कि एक एपेक्स कमेटी बनाई जाए, और हमारे जो श्राइन्स जो है, हिंदू श्राइन्स जो है, जो हमारे एक प्रेमनाथ मेमोरियल ट्रस्ट जो है, जो बहुत पेंडिंग डिमांड थी, और मुझे लगता है कि उसकी घोषणा का भी हम इंतजार करते हैं कि आने वाले टाइम में ऐसी घोषणा अगर हो जाती है कि जो हमारे धरोहर है, जो हमारे कश्मीर में हेरिटेज है, जो हमारे तमाम डिस्ट्रिक्टों में जो हमारे कश्मीरी पंडित जो कश्मीर से विस्थापित नहीं हुए हैं और जो पीछे टारगेटिंग किलिंगें हुई है, और एक नई पैकेज की इंतजारी में हम इंतजार करते हैं कि 6000 अनएम्प्लॉयमेंट यूथों के लिए जो पढ़े लिखे बहुत सारी डिग्रियां जो पढ़े लिखे बच्चे जो है, जैसे यूपीए सरकार ने अपने टेन्योर में कोई पैकेज कश्मीरी विस्थापितों को दी थी, और आज इसकी सख्त जरूरत है कि हमारे आदरणीय माननीय मोदी साहब जो है, जो सेंट्रल डिपार्टमेंटों में भी हमें इन बच्चों को जॉब मिलनी चाहिए और स्टेट में भी जॉब मिलनी चाहिए और कश्मीर में ही मिले और कश्मीर के लिए ही।
जी। जी।
और इसके लिए हमारे अवेयरनेस यूथ जो है और जो पीएम पैकेज या कहीं किस्म की जो स्कीमें जो है, जो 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 अब कश्मीरी पंडितों के लिए इंप्लीमेंट आज तक एक भी स्कीम लागू नहीं हुई है, तो अब तो इनका टेन्योर वैसे खत्म हो गया है, लेकिन कुछ ऐसी बड़ी घोषणा करे ताकि कश्मीरी विस्थापित को अपने आप को ठगा हुआ ना समझे और उनके ऊपर उम्मीदें जो थी, ऐसे जो प्राइम मिनिस्टर हमारे मोदी साहब है, हमारी नजरें जो इसके ऊपर थी, लेकिन हम मायूस हैं। सारा कश्मीरी पंडित विस्थापित जो है कहीं भी कहीं भी किसी भी प्लेटफॉर्म पर जब जाते हैं तो कम से कम यही बात वहां उठती है कि हमारे कश्मीरी विस्थापित के लिए, कश्मीरी डिस्प्लेस हिंदू के लिए कोई भी ऐसा बड़ा काम, कोई ऐसा भी भव्य कार्य जो है अभी तक आज तक नहीं हुआ है। हम पीस रहे हैं क्योंकि तेरह हजार कैश जो कि रिलीफ होल्डर के लिए बहुत ही घर चलाना मुश्किल हो गया है, क्योंकि वो दवाइयां अपनी ले लेगा, बच्चों की पढ़ाई में लगाएगा या अपना चूल्हा चलाएगा।
जी, जी।
और हमारी उम्मीद है कि ये बहुत बड़ी घोषणा जो है, जो तीन चार साल से हम जो पेंडिंग जो डिमांड है हमारी है कि रिलीफ को बढ़ाना बहुत जरूरी है और अवेरेज यूथ की तरफ नजरें लगाना, उनके लिए कोई स्पेशल पैकेज देना। हमारा बीस तारीख को हम टीवी पर रहेंगे, इनके प्रोग्रामों में जाएंगे, एमएम स्टेडियम में कश्मीरी विस्थापित कम्युनिटी को भी मैं हाथ जोड़ के विनती करता हूं कि वो भी इस कार्यक्रम में जाए और मोदी साहब के भाषण का भाषण सुने। और यही मुझे लगता है कि कोई ना कोई घोषणा विस्थापित कश्मीरी पंडितों के लिए भी होगा। और मैं लास्ट में आपका भी धन्यवाद करता हूं, रिलीफ कमिश्नर साहब का भी धन्यवाद करता हूं।
जी।
टाइमली जो रिलीफ होल्डरों, जो रिलीफ पर जो डिपेंड थे कि आपने टाइमली जो है रिलीफ अपने अपने अकाउंटों में जो उनको डाला, मैं इसके लिए आपका भी आभार प्रकट करता हूं।
जी, जी। बहुत बहुत धन्यवाद योगी जी ये सब बातें क्लियर करने के लिए, क्योंकि बहुत सारे दुविधाएं मन में थी कि रिलीफ बंद क्यों हुआ, रिलीफ क्यों नहीं मिल रहा है, वो सब अलग-अलग बातें स्टार्ट हो गई थी, लेकिन आपने क्लियर किया कि क्या इश्यू था। आपका बहुत बहुत धन्यवाद और उम्मीद
नहीं, एक, एक मैं, मैं, मैं एक इश्यू इसमें और जोड़, जोड़ूंगा। बेसिकली ये फाइनेंस डिपार्टमेंट देखता है इसको, क्योंकि फाइनेंस डिपार्टमेंट में क्या कमियां थी, क्या त्रुटियां थी और ट्रेजरी क्यों खाली थी, इसके लिए काफी ए, बहुत बड़ा हैट्रिक जॉब था, ये हमारे लिए भी बहुत बड़ी चुनौती थी और हमने इनिशिएटिव लिया और आज का उसका रिजल्ट जो है वो आपके सामने है।
जी। जी।
हम चीफ सेक्रेटरी साहब का भी और रिलीफ कमिश्नर साहब का भी और भटनागर साहब का भी शुक्रिया और धन्यवाद करते हैं और मनोज सिन्हा साहब का भी धन्यवाद करते हैं कि ताकि रिलीफ होल्डरों के लिए जो इमीडिएट जो ऑलरेडी जो उनका रिलीफ जो था वो अपने अपने बैंकों में अपने अपने खातों में आ गया, ताकि वो भी अपना चूल्हा अब जलाएंगे और अपने बच्चों की पढ़ाई और दवाइयों के लिए वहां से पैसा उनको मिल जाएगा।
जी, जी। जी। जी, जी। उम्मीद करते हैं कि शिवरात्रि आ रही है, 8 तारीख को शिवरात्रि का पर्व है और क-, कश्मीरी पंडित कम्युनिटी के लिए बहुत बड़ा पर्व होता है और उम्मीद करते हैं कि जो एडवांस मिलता है हर साल वो इस साल भी मिले। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद योगी जी, आपने अपना समय दिया और ये चीजें बातें हमारे सामने साझा की। बहुत बहुत धन्यवाद योगी जी, नमस्कार।
Thank you, thank you.